Hello students, welcome back to my YouTube channel Art Srijan classes. मेरा नाम रंजना गुप्ता है। आज हम आप लोगों को UP PGT ART 2013 का question paper सॉल्व कराएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है, सामान्य अखबार में एक कॉलम की चौड़ाई है। ऑप्शन ए है 1.5 सेंटीमीटर, ऑप्शन बी है 4.5 सेंटीमीटर, ऑप्शन सी है 5.4 सेंटीमीटर, ऑप्शन डी है 5.6 सेंटीमीटर। सामान्य अखबार में एक कॉलम की चौड़ाई होती है 4.5 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संत रैदास के गुरु का क्या नाम था? ऑप्शन ए है रामानंद, ऑप्शन बी है कबीर दास, ऑप्शन सी है शंकर देव, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। संत रैदास के गुरु का नाम था रामानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में प्राप्त प्रागैतिहासिक चित्र कहाँ है? ऑप्शन ए है सिंहारिया, ऑप्शन बी है सारनाथ, ऑप्शन सी है अवध, ऑप्शन डी है मिर्जापुर। तो यहाँ पर right answer हो जाएगा मिर्जापुर। देखिए, सर्वप्रथम प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज मिर्जापुर में हुई थी, ठीक है। और किसने की थी? तो सन 1880 ईस्वी में आर्चीबाल्ड कार्लाइल व जॉन कॉकबर्न ने की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फैज अहमद फैज कौन थे? ऑप्शन ए है मुगल बादशाह, ऑप्शन बी है मुगल सेनापति, ऑप्शन सी है शायर, ऑप्शन डी है गायक। फैज अहमद फैज क्या थे? शायर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंग रसिया फिल्म किस चित्रकार के जीवन पर बनाई गई? ऑप्शन ए है डीपी राय चौधरी, ऑप्शन बी है M F Husain, option C है अंजलि एला मेनन, ऑप्शन डी है राजा रवि वर्मा। रंग रसिया फिल्म राजा रवि वर्मा के जीवन पर बनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौला राम कौन थे? ऑप्शन ए है मूर्तिकार, ऑप्शन बी है चित्रकार, ऑप्शन सी है गीतकार, ऑप्शन डी है संगीतकार। मौला राम चित्रकार थे। कहाँ के थे? तो पहाड़ी की गढ़वाल शैली के चित्रकार थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ललित कलाओं में कौन सा तत्व समान रूप से प्रयुक्त होता है? ऑप्शन ए है तान, ऑप्शन बी है पोत, ऑप्शन सी है त्रिआयामी, ऑप्शन डी है लय। तो ललित कलाओं में कौन सा तत्व समान रूप से प्रयुक्त होता है? लय, ठीक है, यहाँ लय सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोधि वृक्ष क्या है? ऑप्शन ए है आंवला वृक्ष, ऑप्शन बी है आम का वृक्ष, ऑप्शन सी है वट का वृक्ष, ऑप्शन डी है पीपल का वृक्ष। तो बोधि वृक्ष पीपल का वृक्ष है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय तिरंगे झंडे में चक्र किसका प्रतीक है? ऑप्शन ए है मौन, ऑप्शन बी है मध्यम गति, ऑप्शन सी है निरंतर गति, ऑप्शन डी है स्थायी भाव। भारतीय तिरंगे झंडे में चक्र निरंतर गति का प्रतीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर को पीतल नगरी कहते हैं? ऑप्शन ए है फिरोजाबाद, ऑप्शन बी है फर्रुखाबाद, ऑप्शन सी है मुर्शिदाबाद, ऑप्शन डी है मुरादाबाद। तो पीतल नगरी मुरादाबाद को कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास भट्टाचार्य ने किस वाद में चित्रण कार्य किया? ऑप्शन ए है अति यथार्थवाद, ऑप्शन बी है घनवाद, ऑप्शन सी है सीरियलिज्म, ऑप्शन डी है अभिव्यंजनावाद। तो विकास भट्टाचार्य ने अति यथार्थवाद में चित्रण कार्य किया, ठीक है। देखिए विकास भट्टाचार्य का टाइम पीरियड 1940 से 2006 ईस्वी है, ठीक है। इनका जन्म कलकत्ता में हुआ था। इन्हें फोटोग्राफिक अतियथार्थवाद का प्रतिपादक कहा जाता है, ठीक है। इनके प्रमुख चित्र हैं जैसे डॉल सीरीज, ट्यूबवेल का उद्घाटन, the totem, man on the swing, deathless antique. ये सारे चित्र एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक स्तंभ पर लिखी लिपि है। ऑप्शन ए है ब्राह्मी, ऑप्शन बी है देवनागरी, ऑप्शन सी है पाली, ऑप्शन डी है संस्कृत। तो अशोक स्तंभ पर ब्राह्मी लिपि लिखी गई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोप की कला के पुनर्जागरण काल का प्रमुख कलाकार कौन है? ऑप्शन ए है मैसेचियो, ऑप्शन बी है Leonardo da Vinci, option C है पाओलो चेलो, ऑप्शन डी है टिशियन।
यूरोप की कला के पुनर्जागरण काल का प्रमुख कलाकार यहाँ पर लियोनार्डो दा विंची हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारपीन के तेल का प्रयोग ऑयल पेंटिंग में किया जाता है। ऑप्शन ए है बाइंडर के रूप में, ऑप्शन बी है रंग में चमक के लिए, ऑप्शन सी है रंग को पतला करने के लिए, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तारपीन के तेल का प्रयोग ऑयल पेंटिंग में रंग को पतला करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय में चित्रकला विभाग की स्थापना किस चित्रकार ने की थी? ऑप्शन ए है L M Sen, option B है के ए के हलदार, ऑप्शन सी है क्षितींद्र नाथ मजूमदार, ऑप्शन डी है यामिनी राय। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में चित्रकला विभाग की स्थापना क्षितींद्र नाथ मजूमदार ने की थी। किसके सहयोग से की थी? तो अमरनाथ झा के सहयोग से की थी। और चित्रकला विभाग की स्थापना कब की थी? तो 1 सितंबर 1942 ईस्वी में क्षितींद्रनाथ मजूमदार ने अमरनाथ झा के सहयोग से इलाहाबाद विश्वविद्यालय में चित्रकला विभाग की स्थापना की थी। ठीक है, क्षितींद्रनाथ मजूमदार का टाइम पीरियड 1891 से 1875 ईस्वी है। इनका जन्म पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद के निमतिता नामक स्थान पर हुआ था। ठीक है, इन्हें भावों का सम्राट वैष्णव कलाकार कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार किस लिए दिया गया था? ऑप्शन ए है रमन प्रभाव, ऑप्शन बी है रमन विज्ञान, ऑप्शन सी है रमन रसायन, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार रमन प्रभाव के लिए दिया गया था। अब रमन प्रभाव क्या होता है? देखिए, जब कोई एक वर्णी प्रकाश द्रवों और ठोसों से होकर गुजरता है तो उसमें आपतित प्रकाश के साथ अत्यल्प तीव्रता का कुछ अन्य वर्णों का प्रकाश देखने में आता है। इसी की खोज किसने की थी? सीवी रमन ने, और इन्हीं के नाम पर इसका नाम रमन प्रभाव पड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेरशाह का प्रसिद्ध मकबरा कहाँ है? ऑप्शन ए है कलकत्ता, ऑप्शन बी है दिल्ली, ऑप्शन डी सी है अजमेर, ऑप्शन डी है सासाराम। देखिए, शेरशाह सूरी का मकबरा सासाराम बिहार में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहू नृत्य कहाँ का है? ऑप्शन ए है उड़ीसा, ऑप्शन बी है असम, ऑप्शन सी है मणिपुर, ऑप्शन डी है छत्तीसगढ़।
बिहू नृत्य असम का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंगीन कांच की खिड़कियों की कला किस समय में प्रारंभ हुई? ऑप्शन ए है गोथिक, ऑप्शन बी है बरोक, ऑप्शन सी है बाइजेंटाइन, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। रंगीन कांच की खिड़कियों की कला गोथिक के समय में प्रारंभ हुई थी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता की खोज किसने की थी? ऑप्शन ए है रुद्रदमन, ऑप्शन बी है राय बहादुर दयाराम साहनी, ऑप्शन सी है प्रतिहार नरेश भोज, ऑप्शन डी है गौतमी बलश्री। यहाँ right answer हो जाएगा राय बहादुर दयाराम साहनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा उपन्यास मुंशी प्रेमचंद का है? ऑप्शन ए है गबन, ऑप्शन बी है तितली, ऑप्शन सी है पाथेर पांचाली, ऑप्शन डी है गोरा। देखिए मुंशी प्रेमचंद का गबन गोदान ये दो उपन्यास जो है बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारसियों का पवित्र ग्रंथ क्या है? ऑप्शन ए है तोरह, ऑप्शन बी है जेंड अवेस्ट, ऑप्शन सी है कुरान, ऑप्शन डी है गीता। तो पारसियों का पवित्र ग्रंथ क्या है? जेंद अवेस्ता है, ठीक है, इसे जेंद अवेस्ता बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाणक्य किस लिए प्रसिद्ध रहे हैं? ऑप्शन ए है अर्थशास्त्र के लिए, ऑप्शन बी है धनुर्विद्या के लिए, ऑप्शन सी है ज्योतिष के लिए, ऑप्शन डी है खगोल शास्त्र के लिए। तो चाणक्य अर्थशास्त्र के लिए प्रसिद्ध रहे हैं। अर्थशास्त्र की रचना चाणक्य ने ही की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन चित्रकार पद्म विभूषण से सम्मानित है? ऑप्शन ए है नंदलाल बोस, ऑप्शन बी है रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन सी है असित कुमार हलदार, ऑप्शन डी है यामिनी राय। तो इनमें से पद्म विभूषण से सम्मानित चित्रकार हैं नंदलाल बोस, ठीक है। नंदलाल बोस का टाइम पीरियड 1882 से 1966 ईस्वी है। इनका जन्म बिहार के मुंगेर जिले में हवेली खड़गपुर नामक गांव में हुआ था और इन्हें उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में भारत सरकार द्वारा पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? ऑप्शन ए है मोहम्मद अली जिन्ना, ऑप्शन बी है पंडित जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन सी है लॉर्ड माउंटबेटन, ऑप्शन डी है डॉक्टर राजगोपालाचारी।
स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल डॉक्टर राजगोपालाचारी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामधारी सिंह दिनकर को किस ग्रंथ के लिए ज्ञानपीठ मिला था? ऑप्शन ए है ययाति, ऑप्शन बी है चित्त पावन, ऑप्शन सी है मृत्युंजय, ऑप्शन डी है उर्वशी। तो राम सिंह रामधारी सिंह दिनकर को उर्वशी ग्रंथ के लिए ज्ञानपीठ मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खनिज रंग में बाइंडर मिला होता है। ऑप्शन ए है अलसी का तेल, ऑप्शन बी है तारपीन का तेल, ऑप्शन सी है प्राकृतिक ग्लू, ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो खनिज रंग में बाइंडर मिला होता है प्राकृतिक ग्लू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन स्कल्पचर एंड आइकोनोग्राफी के लेखक कौन है? ऑप्शन ए है गणपति वी स्थपति, ऑप्शन बी है राय कृष्ण दास, ऑप्शन सी है B S Agarwal, option D है Ghulam Mohammad Sheikh. Indian sculpture and iconography के लेखक हैं गणपति वी स्थपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैशाली की नगर वधू उपन्यास के लेखक कौन है? ऑप्शन ए है भगवती चरण शर्मा, ऑप्शन बी है प्रेमचंद, ऑप्शन सी है फिराक गोरखपुरी, ऑप्शन डी है आचार्य चतुरसेन शास्त्री। वैशाली की नगर वधू उपन्यास है आचार्य चतुरसेन शास्त्री का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिंस ऑफ वेल्स म्यूजियम किसके पास स्थित है? ऑप्शन ए है राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली, ऑप्शन बी है J J school of art, option C है Krishna art gallery, option D है Jehangir art gallery. Prince of Wales museum Jehangir art gallery के पास स्थित है। ये दोनों ही मुंबई में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैलाश मंदिर किस प्राचीन गुफा में स्थित है? ऑप्शन ए है अजंता, ऑप्शन बी है बाघ, ऑप्शन सी है एलोरा, ऑप्शन डी है एलिफेंटा। कैलाश मंदिर एलोरा गुफा में स्थित है। ठीक है, एलोरा कहाँ है? तो महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देविका रानी रोरी को इनमें से कौन पुरस्कार मिला था? ऑप्शन ए है दादा साहब फाल्के, ऑप्शन बी है ज्ञानपीठ, ऑप्शन सी है भारत रत्न, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। देविका रानी रोरिक ये अभिनेत्री थी। इन्हें सर्वप्रथम दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला था। कब? 1970 ईस्वी में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंदरिया महादेव मंदिर कहाँ है? फर्स्ट ऑप्शन है सित्तनवासल, ऑप्शन बी है खजुराहो, ऑप्शन सी है बाघ, ऑप्शन डी है जोगीमारा। कंदरिया महादेव मंदिर खजुराहो में स्थित है। खजुराहो कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में, ठीक है। कंदरिया महादेव मंदिर शिव को समर्पित है और कंदरिया महादेव मंदिर खजुराहो का सबसे विशाल मंदिर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधार कला किसके समय पनपी थी? ऑप्शन ए है शाक्य, ऑप्शन बी है मौर्य, ऑप्शन सी है कुषाण, ऑप्शन डी है शुंग। तो गांधार कला किसके समय पनपी थी? कुषाण काल के समय। देखिए, कुषाण काल में कला की गांधार तथा मथुरा शैलियों का विकास हुआ था, ठीक है। ये दो शैलियां विकसित हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भिक्षुक बुद्ध का चित्र किस गुफा में चित्रित है? ऑप्शन ए है एलोरा, ऑप्शन बी है अजंता, ऑप्शन सी है बाघ, ऑप्शन डी है एलिफेंटा। भिक्षुक बुद्ध का चित्र अजंता की गुफा संख्या सत्रह में चित्रित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस व्यक्ति को नोबेल पुरस्कार दो बार मिला? ऑप्शन ए है मैडम क्यूरी, ऑप्शन बी है रविन्द्रनाथ टैगोर, ऑप्शन सी है हेनरी ड्यूनेंट, ऑप्शन डी है गैरीबॉल्डी। तो मैडम क्यूरी को दो बार नोबेल पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मातिस किस कला आंदोलन के अग्रणी थे? ऑप्शन ए है प्रभाववाद, ऑप्शन बी है फाववाद, ऑप्शन सी है अति यथार्थवाद, ऑप्शन डी है घनवाद। तो मातिस फाववाद आंदोलन के अग्रणी थे। इसे फाववाद या जंगलवाद या फाविज्म भी कहते हैं, ठीक है। देखिए, फाववाद का टाइम पीरियड 1905 से 1910 ईस्वी है। इसका आरंभ फ्रांस में हुआ था और 20वीं सदी में आधुनिक चित्रकला का प्रारंभ फाववाद से माना जाता है, ठीक है। फाववाद का सबसे महत्वपूर्ण कलाकार कौन थे? हेनरी मातिस थे, ठीक है। और हेनरी मातिस को रंगों का इंजीनियर कहा जाता है। ऐसे क्वेश्चन आता है कि रंगों का इंजीनियर किसे कहा जाता है, तो हेनरी मातिस को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सा तत्व है जिसके अभाव में चित्र रचना संभव नहीं है? ऑप्शन ए है रेखा, ऑप्शन बी है रंग, ऑप्शन सी है रूप, ऑप्शन डी है धरातल। तो धरातल के अभाव में चित्र रचना संभव नहीं है। जब धरातल ही नहीं होगा तो चित्रण किसमें करेंगे?
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमजानामा का सचित्रीकरण किसने करवाया? ऑप्शन ए है बाबर, ऑप्शन बी है हुमायूं, ऑप्शन सी है अकबर, ऑप्शन डी है जहांगीर। हमजानामा का सचित्रीकरण अकबर ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बनी ठनी किस शैली का चित्र है? ऑप्शन ए है वॉश शैली, ऑप्शन बी है लोक शैली, ऑप्शन सी है लघु चित्र शैली, ऑप्शन डी है फ्रेस्को शैली। बनी ठनी लघु चित्र शैली है, ठीक है। बनी ठनी कहाँ का ये है चित्र है? राजस्थान की किशनगढ़ शैली का ये चित्र है। बनी ठनी का चित्रण निहाल चंद ने किया था। इस क्लास में UP PGT Art 2013 के 40 क्वेश्चन तक सॉल्व करा दिए गए हैं। अब नेक्स्ट क्लास में इसके आगे के क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएंगे। तब तक के लिए इसी तरह पढ़ते रहिए और रिवीजन करते रहिए। Thank you so much.